हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। कैसे हैं आप सभी फ्रेंड्स? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। आज फ्रेंड्स आपके लिए यहाँ पर मेडिकल टर्म का एक ऐसा टॉपिक जो यहाँ पर माता और अपनी जिस बेटी को जन्म दिया है उस बेटी के साथ बात करते हुए भी झिझकती है। साथ ही साथ यहाँ पर दो महिलाएं आपस में इन मुद्दों पर बात करने से एक दूसरे से शर्माती हैं, लेकिन लगातार जो यहाँ पर टेक्नोलॉजी है, साथ ही साथ इंटरनेट के माध्यम से यहाँ पर हमारी महिलाओं के अंदर एक नई सोच उत्पन्न हुई है। साथ ही साथ वो अपने इन मुद्दों के बारे में बात करने में शर्माती नहीं है, झिझकती नहीं है। वो अपनी यहाँ पर पुत्री को इनके बारे में गाइड भी करती है, साथ ही साथ किस प्रकार से वो अपने बच्चे को एक यहाँ पर सेफ्टी का एनवायरनमेंट दे सके उसके बारे में भी गाइड कर सकती है। तो फ्रेंड्स आज का टॉपिक आप सभी के लिए ज़रूरी है। हमारी माताओं और साथ ही साथ वो युवतियाँ जो किशोर अवस्था में जाने लग रही हैं या फिर वो महिलाएं जो किशोर अवस्था को पार करके एक वैवाहिक जीवन जीने की तैयारी में हैं, उन सभी के लिए मुद्दा तो ज़रूरी है, साथ ही हमारे भाइयों के लिए भी ज़रूरी है। क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर सिर्फ ये जो मुद्दे हैं, जो महिलाओं से संबंधित रोग हैं, वो सिर्फ उनसे संबंधित नहीं रहते हैं, ये पुरुषों के लिए भी जानने ज़रूरी हैं ताकि वो अपनी माँ, बहन, बेटी और साथ ही साथ जो वो महिला जिसके साथ वो अपना पूरा जीवन यापन करने वाला है उसको गाइड भी कर सके, साथ ही उसकी समस्या को समझ सके। तो आप फ्रेंड्स आज के मुद्दे के साथ आखिर तक बने रहें, टॉपिक को पूरा गहनता के साथ समझें ताकि आपके सभी क्वेश्चंस यहाँ पर डाउट्स से क्लियर हो सकें। आज का जो इंटरनेट का माध्यम है, इसके माध्यम से हम लोगों को काफ़ी अच्छी जानकारियाँ मिल रही हैं यदि उसका हम सही प्रकार से इस्तेमाल करें। तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे स्तन के बारे में, यानी कि ब्रेस्ट के बारे में, साथ ही साथ उनसे संबंधित वो बीमारियाँ जो यहाँ पर महिलाएं अकेली उससे जूझती रहती हैं, उसके बारे में किसी से डिस्कस नहीं करना चाहती हैं। कहीं ना कहीं उनको इस चीज़ से लज्जा आती है कि यदि मैं किसी को बताऊंगी तो क्या पता मैं लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। तो आज आप जो पहला क्वेश्चन आपके मन में बन के आता है कि स्तन के अंदर दर्द होने का कारण क्या जो रजो दर्शन है यानी कि मेंस्ट्रुएशन है, एमसी साइकिल है, क्या वो इसका कारण है या नहीं है, इसके बारे में हम बात करते हैं। आज वो क्वेश्चन आपके मन से उठाए जाएंगे जो आपके मन में आते हैं और आप किसी से बता बात करते हुए झिझकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं पहले क्वेश्चन पर। आज हम बात करेंगे आठ से नौ मुद्दों पर जो आपके मन में उठते हैं सवाल और साथ ही साथ जिनके जवाब के लिए आप लोग गूगल वगैरह पे सर्च करते रहते हैं। तो फ्रेंड्स जिस प्रकार से मैंने शुरू में ही कहा था रजो दर्शन यानी कि एमसी साइकिल, जिस प्रकार से फ्रेंड्स जिस टाइम पर हमारा मासिक धर्म स्टार्ट होने वाला है उससे कुछ दिन पहले हम लोगों को अचानक से ब्रेस्ट के अंदर दर्द होने लग जाता है। ये नॉर्मली है, इसके अंदर आप लोगों को ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि उस टाइम पर हमारे शरीर से क्या होते हैं, हार्मोन्स रिलीज होते हैं। क्या होते हैं? हार्मोन्स रिलीज होते हैं फीमेल के यहाँ पर बॉडी से, जिसके अंदर आपके फ्रेंड्स दो हार्मोन, एक, एक तो होता है आपका प्रोजेस्टेरोन हार्मोन, दूसरा होता है एस्ट्रोजन हार्मोन। जब ये हमारे शरीर से रिलीज होते हैं तो उस टाइम पर कुछ समय के लिए महिला की जो ब्रेस्ट है उसके अंदर दर्द होता है और उसके बाद में धीरे धीरे अपने आप पेन खत्म होना स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि हमने काफ़ी महिलाओं से इसके बारे में बात की, मैं पर्सनली भी अपने अनुभव से कह सकती हूँ कि जिस टाइम पर मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट होता है उस टाइम पर पंद्रह से बीस दिन के दौरान इतना दर्द होता है कि उस दर्द को सहन करना काफ़ी यहाँ पर क्या होता है, मुश्किल होता है। तो इससे आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। इसके लिए आप अपने होम रेमेडीज़ यानी कि आपके घर के अंदर ही ऐसे घरेलू नुस्खे हैं जिसके माध्यम से आप इसके अंदर क्या लग सकते हैं, एक तरह से राहत पा सकते हैं। जिस प्रकार से आप आइस पैक का यूज़ करके अपनी ब्रेस्ट के जो हिस्से हैं उनको आप क्या कर सकते हैं, आइस पैक के द्वारा सेक सिकाई करके उस दर्द से निवारण पा सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर मसाज के माध्यम से भी, यानी कि हल्का हल्का यहाँ पर ब्रेस्ट का जो एरिया उसको मसाज किया जाए तो मसाज के माध्यम से भी क्या किया जा सकता है, इस दर्द से राहत पाई जा सकती है। साथ ही फ्रेंड्स इसके अंदर आप लोगों को जिस प्रकार से स्टेप दिखाई दे रहे होंगे, इन स्टेप से यदि आप लोग क्या करते हैं, अपनी ब्रेस्ट एरिया को मसाज करते हैं तो आपको फ्रेंड्स इसमें राहत मिल सकती है। और साथ ही साथ ये अपने जो और फीमेल जो आपके दोस्त हैं या आपकी खुद की स्वयं की बेटी है, बहन है, आपके घर में और कोई महिला है जो इस प्रकार के रोग से पीड़ित है, आप उसकी मदद कर सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स कैस्टर ऑयल होता है जिसके माध्यम से आप लोग क्या कर सकते हैं, इस दर्द से राहत पा सकते हैं। अगला, यहाँ पर यदि आपको मेंस्ट्रुएशन यानी कि जिस टाइम पर आपको रजोधर्म हो रहा है उस टाइम पर आपको पेन है, लेकिन उसके बावजूद भी वो पेन लगातार बढ़ता रहता है। अगर आपका जो ये दर्द है, ये दर्द लगातार बना हुआ है तो आपको फ्रेंड्स इसके लिए गूगल पे सर्च करने की आवश्यकता नहीं है, यूट्यूब में सर्च करने की आवश्यकता नहीं है, आपको अपने ट्रस्टेड डॉक्टर के पास जाने कर इसकी सलाह लेने की आवश्यकता है कि उनके द्वारा इसके बारे में आपको क्या उपाय बताए जाते हैं। साथ ही साथ इसके जो टेस्ट वगैरह हैं उनसे आप लोगों के जो बीमारी है उसका निवारण किया जा सकता है। यानी कि फ्रेंड्स आप जिस प्रकार से जानते हैं कि महिलाओं के अंदर ब्रेस्ट से संबंधित काफ़ी ऐसी बीमारियां हैं जो क्या बन सकती हैं, आपके जीवन के लिए घातक बन सकती हैं। यदि आपको इस प्रकार की कोई समस्या है तो आप अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। दूसरा क्वेश्चन जो हमारे दिमाग के अंदर उभर के आता है, काफ़ी यहाँ पर जो फीमेल होती हैं उनको शौक होता है टैटू बनवाने का। काफ़ी यहाँ पर कहते हैं, यहाँ पर जैसे जो लेडीज़ हैं उनका कमेंट आता है कि भाई हम लोग यदि ब्रेस्ट पर टैटू बनवाएं तो इसकी वजह से कोई दिक्कत तो नहीं होगी। तो फ्रेंड्स जहाँ तक बात की जाए तो आप लोग जो ये टैटू है इसके अंदर किस प्रकार के केमिकल्स यूज़ हो रहे हैं इसके बारे में आप नहीं जानते हैं। साथ ही साथ जो इक्विपमेंट यूज़ किए जा रहे हैं और जो आपका यहाँ पर टैटू बनाने वाला है वो इसका कितना अनुभवी है और साथ ही साथ जो इंस्ट्रूमेंट उसके द्वारा यूज़ किए जा रहे हैं वो कितने यहाँ पर सेफ्टी मेजर के अंदर आते हैं इसकी आपको जानकारी नहीं है। तो आप लोग फ्रेंड्स यदि टैटू ना बनवाएं तो अच्छी बात है, क्योंकि इसके अंदर आप लोग जिस प्रकार से जानते हैं घाव वगैरह होंगे और घाव से हो सकता है कि आपकी ब्रेस्ट के अंदर कोई ना कोई इन्फेक्शन भी हो जाए। दूसरी बात, काफ़ी जो लेडीज़ होते हैं उनको शौक होता है जिस प्रकार से हम नाक को बिंदवाते हैं उसके अंदर नोज पिन वगैरह पहनते हैं, इसी प्रकार से काफ़ी यहाँ पर फीमेल्स होती हैं जो क्या करती हैं, मोतियाँ लगवाती हैं। लेकिन फ्रेंड्स जब आप अपने बच्चे को जन्म देते हैं उस टाइम पर उसको ब्रेस्ट फीडिंग करवाएंगे तो निकालना पड़ेगा, हो सकता है उसके अंदर कोई इंजरी हो जाए और इसकी वजह से आपके ब्रेस्ट के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो इस प्रकार का आप यदि सोच रहे हैं तो इसके बारे में ना सोचें। तीसरी बात आती है फ्रेंड्स यहाँ पर कि आप जो ब्रा यूज़ करती हैं, यानी कि हम लोग जो इनर गारमेंट्स यूज़ कर रहे हैं उसका टाइम पीरियड कितना होना चाहिए। यानी कि फ्रेंड्स जो आपके द्वारा ब्रेस्ट के लिए सेफ्टी मेजर के रूप में, साथ ही साथ हमारी बॉडी को एक प्रॉपर साइज देने के लिए जो हम लोग ब्रा का यूज़ कर रहे हैं तो उसका टाइम पीरियड कितना होना चाहिए। तो फ्रेंड्स इसके लिए कोई निश्चित टाइम नहीं है। आप लोगों को फ्रेंड्स बता दिया जाए जो आप यहाँ पर ब्रा यूज़ कर रहे हैं उस ब्रा का जो ये हिस्सा है, ये जो लास्टिक है, यदि आपको फ्रेंड्स एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में ये यहाँ पर क्या लूज लगने लग जाता है तो आपको फ्रेंड्स उस टाइम पर ये सोचने की आवश्यकता है कि उस ब्रा को चेंज किया जाए। साथ ही फ्रेंड्स यदि आप लोग यहाँ पर जैसे काफ़ी जो लड़कियां कहती हैं कि हम एक्सरसाइज वगैरह करते हैं तो उसके बाद में हमें पेन होना स्टार्ट हो जाता है, तो आप फ्रेंड्स उस टाइम पर स्पोर्ट्स ब्रा का यूज़ करें ताकि आपकी यहाँ पर जो ब्रा, यहाँ पर क्या है, ब्रा के द्वारा, स्पोर्ट्स ब्रा के द्वारा एक स्पोर्ट आपकी ब्रेस्ट को मिल सके जिसकी वजह से आपको पेन ना हो। अगली फ्रेंड्स यहाँ पर बात आती है कि हम लोगों को यहाँ पर जो भी ब्रा यूज़ करनी है उसको इस चीज़ पे ज़रूर फोकस करनी है कि वो आपके साइज़ पर किस पर, मतलब आपके जो ब्रा का साइज़ है उस पर प्रॉपर ढंग से मेंटेन है या नहीं है। यदि आप लोग यहाँ पर साइज़ को कम करने के चक्कर में या फिर अपने आप को यहाँ पर दुकान वगैरह में जाके ये नहीं कि दुकानदार मेरे बारे में क्या सोचेगा कि इसका साइज़ इतना ज़्यादा कैसे आप टाइट ब्रा लेके आ जाते हैं, तो उसकी वजह से भी फ्रेंड्स आपकी ब्रेस्ट में पेन हो सकता है। तो आप इस प्रकार का जो यहाँ पर संकोच है उसे ना करें। अगली जो यहाँ पर क्वेश्चन बन के आता है फ्रेंड्स आपके लिए, ये क्वेश्चन बनता है कि आपकी ब्रा का साइज क्या होना चाहिए और साथ ही साथ यदि हम लोग रात को ब्रा का यूज़ ना करें तो उसकी वजह से कोई दिक्कत तो नहीं हो सकती है। तो आपको फ्रेंड्स जो भी साइज़ के आप ब्रा यूज़ कर रहे हैं उसको आप लोग ये ज़रूर ध्यान रखें कि उसकी वजह से आपकी ब्रेस्ट के ऊपर ज़्यादा इफेक्ट नहीं आना चाहिए। और जिसकी यदि ब्रेस्ट का साइज़ बड़ा है तो वो यहाँ पर क्या है, शाम को जिस टाइम पर वो सो रही है उस टाइम पर उसको निकाल के सो सकती है, इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अगला जो क्वेश्चन यहाँ पर फ्रेंड्स बन के आता है, पांचवा क्वेश्चन, कि यहाँ पर फ्रेंड्स आप काफ़ी जो महिलाएं होती हैं आपस में हम जब बात करते हैं तो वो कहती हैं कि हमारे, मैं प्रेग्नेंट हूँ और प्रेग्नेंट होने की वजह से मेरी निप्पल का जो कलर है वो आपका क्या है, ब्लैक होना स्टार्ट हो गया है और साथ ही साथ मेरे निप्पल का साइज़ है वो बढ़ना स्टार्ट हो गया है। तो इसके वजह से कहीं ना कहीं मेरी क्या है जो यहाँ पर बॉडी का स्ट्रक्चर है उसके अंदर इफेक्ट आ रहा है। तो पहली बात है ये हमारे जो मातृत्व गुण है, महिला के लिए जो माँ बनना है वो सबसे ज़्यादा क्या माना जाता है, भगवान का विशेष गिफ्ट माना जाता है। तो आप लोगों को फ्रेंड्स यहाँ पर बता दें कि जब हम लोग क्या क्या है प्रेगनेंसी होती है फीमेल्स के अंदर, उस टाइम पर हमारी ब्रेस्ट और निपल का साइज़ है वो चेंज होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि जैसे जैसे बच्चे यहाँ पर क्या करता है, भ्रूण माँ के शरीर में विकास करना स्टार्ट करता है। जैसे कि आपको ये टाइम पीरियड भी दिख रहा है, एक से तीन महीने के अंदर जो निप्पल का साइज़ आपके सामने है, यहाँ पर तीन से आठ महीने के अंदर धीरे धीरे क्या होना स्टार्ट होता है, उसका साइज़ बढ़ना स्टार्ट होता है, ताकि जब जो बच्चा है जन्म ले और उसको जब माँ अपने ब्रेस्ट फीडिंग करवाए तो अच्छी तरह से वो क्या कर सके, ब्रेस्ट फीडिंग कर सके। इसके बाद में फ्रेंड्स अगला जो मुद्दा बन के आता है और जिसके बारे में लड़कियाँ बात करने के बारे में सोच, यहाँ पर जैसे कि आप फ्रेंड्स जानते हैं कि हेयर रिमूव यानी कि हेयर रिमूव एक बड़ा मुद्दा बनता है। आजकल का जो हमारा फैशन लाइफ है उसके अंदर हम लोग यहाँ पर जो स्पा वगैरह है, इसके बाद में जो पार्लर वगैरह में है, लड़कियाँ क्या करती हैं, अपने शरीर से बाल को रिमूव करवाती हैं। लड़कियाँ ही नहीं लड़के भी करवाते हैं। तो आप लोगों ने फ्रेंड्स देखा होगा कि हमारे जो ब्रेस्ट होते हैं, ब्रेस्ट के आसपास क्या होते हैं, बाल होते हैं। उन बालों को निकालने के लिए लड़कियाँ क्या करती हैं, फालतू की जद्दोजहद करती हैं, यानी कि उसके अंदर यहाँ पर जो हेयर रिमूवर की क्रीम है उनका यूज़ करेंगी। इसके बाद में वो इसके यहाँ पर वैक्स वगैरह का यूज़ करती हैं। अदर जो इक्विपमेंट है जिनका यूज़ करके वो क्या करना चाहती हैं, इन बालों को हटाना चाहती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर यदि हमारे शरीर पर बाल दिए गए हैं वो भगवान की तरफ से एक गॉड गिफ्ट है, ठीक है ना। यदि हमारे शरीर पर बाल दिए गए, वो कहते हैं ना भगवान ने इस दुनिया के अंदर यदि कोई भी चीज़ बनाई है तो उसके पीछे बनाने की कोई ना कोई वजह है। तो पहली बात ये आपको मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं रहती, और यदि आप इनके ज़्यादा आते छीना झपटी करने का काम करते हैं तो इस प्रकार की जो यहाँ पर गांठें हैं वो आपके शरीर के अंदर बन सकती हैं, और जिसकी वजह से आपके ब्रेस्ट एरिया के पास क्या है, पेन तो होगा ही हो, साथ ही और उसके कारण से इन्फेक्शन भी हो सकता है। तो इस प्रकार के जो इक्विपमेंट है उनके बारे में तो आप बिल्कुल ही सोचना बंद कर दीजिए, क्योंकि इसकी वजह से हो सकता है कि आपकी ब्रेस्ट के अंदर यहाँ पर क्या इन्फेक्शन का कारण बन सके। आप सीजर वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद में फ्रेंड्स आप लोग ऐसे इक्विपमेंट का यूज़ कीजिए जिसकी वजह से आपकी ब्रेस्ट के ऊपर किसी भी प्रकार की कोई खरोच ना आए और साथ ही साथ उसके अंदर किसी भी इन्फेक्शन का बढ़ने का कारण ना बने। अगला जो यहाँ पर मुद्दा बन के आता है फ्रेंड्स आपके लिए कि यहाँ पर जब बच्चे को हम लोग क्या करते हैं, जो महिलाएं हैं ब्रेस्ट फीडिंग करवाती हैं, उस ब्रेस्ट फीडिंग को करवाने का तरीका क्या होना चाहिए ताकि हमारा जो ब्रेस्ट साइज़ है वो भी इक्वल रहे और साथ ही साथ हमारे को किसी भी प्रकार का पेन ना हो। काफ़ी यहाँ पर फ्रेंड्स हम देखते हैं कि जिस टाइम पर बच्चा जन्म लेता है तो लगभग माताओं के साथ ये समस्या होती है कि उनके एक निप्पल तो प्रॉपर ढंग से निकला रहता है, लेकिन दूसरे निप्पल में कोई ना कोई समस्या रहती है। ये इस समस्या से मैं खुद भी जूझी हूँ। जब मैंने मेरे बेटे को जन्म दिया उस टाइम पर मेरा बेटा एक निप्पल को का दूध है आराम से पी पी ले लेता था, लेकिन दूसरे को पीने में वो क्या करता था, दिक्कत करता था। और उसकी वजह से क्या होता है फ्रेंड्स, हमारी जो ब्रेस्ट साइज़ है वो इम्बैलेंस हो जाती है, यानी कि एक साइड हमारी ब्रेस्ट का साइज़ बड़ा हो जाता है और एक साइड की ब्रेस्ट का साइज़ हमारा छोटा हो जाता है। तो जिस टाइम पर आप अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करवाएं उस टाइम पर इस बात का खासा ध्यान रखें कि आप पर्टिकुलर दोनों ब्रेस्ट से बच्चे को फीडिंग करवाएं ताकि फ्रेंड्स आपकी ब्रेस्ट इम्बैलेंस ना हो, उसका साइज़ ऊपर नीचे ना हो और आप इसमें पेन का कारण ना बने। तो फ्रेंड्स ये कुछ मुद्दे थे जिनके बारे में हमने बात की है।
महिलाओं से संबंधित वो मुद्दे जिसके बारे में महिला दूसरी महिला से बात करते हुए झिझकती है। साथ ही साथ काफ़ी बॉयज़ हैं, यहाँ पर हस्बैंड्स होते हैं जो अपनी फीमेल पार्टनर का क्या करना चाहते हैं, हेल्प करना चाहते हैं, लेकिन वो किसी से बात करने में झिझकते हैं। तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही मेरे हिसाब से इंफॉर्मेटिव रहनी चाहिए। तो आप लोग फ्रेंड्स सेशन के साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और साथ ही साथ आपके फ्रेंड्स जो क्वेश्चन मैंने बताए हैं इनसे अलावा यदि आपके मन में कोई क्वेश्चन आता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, ताकि फ्रेंड्स उसके बारे में भी आपको गहराई से चिंतन करके जानकारी दी जा सके। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।